आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है। Verbal Maths By Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। पांच क्वेश्चन है जिसके पांचों ठीक होंगे, फाइव स्लैश फ्लाई फाइव, टाइम लिख देना कितनी देर में अटेम्प्ट करे। जिसके चार होंगे वो ऐसे लिख देगा, जिसके तीन, जिसके दो, जीरो वाले ऐसे लिख देंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन ट्राई करिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा, अब मैं करवाता हूं। पवन अपीयर हुआ एक एग्जाम में जिसमें पांच सब्जेक्ट थे, ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स सब में, मतलब मैक्सिमम मार्क्स सेम है, ठीक है, और जो इसको मार्क्स मिले वो इस प्रोपोर्शन में मिले। मान लो पहले में मिले चार, दूसरे में मिले पांच, तीसरे में मिले छह, चौथे में मिले सात, फिर मिले आठ, इस रेशियो में मिले। और ओवरऑल उसके सिक्सटी परसेंट मार्क्स आए, यानी कि अगर मैं इन सबको जोड़ दूं, ठीक है, तो आपने बोल दिया कितना आ गया, नौ और आठ सत्रह, सत्रह और तेईस तीस, यानी कि तीस नंबर जो आए ना, ये तीस नंबर सिक्सटी परसेंट की वैल्यू है, क्योंकि उसके मार्क्स कितने आए सिक्सटी परसेंट, तो ये तीस उसकी वैल्यू है। यानी आप ये कह सकते हो कि यदि मैं यहाँ पे आधा आ गया, यानी कि अगर सौ परसेंट की बात करूं तो पचास, यानी कि पचास टोटल नंबर थे और पांच सब्जेक्ट थे, तीन चार पांच, तो इसका मतलब ये है पांच और सारे सेम मार्क्स के हैं, तो दस नंबर का एक, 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 दस में से आए इसके चार, दस में से पांच, दस में से छह, दस में से सात, दस में से आठ, ऐसे है। तो आपने बोला कि बताइए कितने सब्जेक्ट में पचास परसेंट से कम आए, यानी पांच से कम कितने में आए हैं, तो एक में आए हैं, बस एक आंसर है। फिर से देखो आप, आपने बोल दिया कि जो मार्क्स आए इसके वो four ratio five ratio six ratio seven ratio eight आए। टोटल आपको मैक्सिमम मार्क्स नहीं पता कितने में से आए ये नहीं पता, लेकिन तीस मार्क्स आए। सिक्सटी परसेंट की वैल्यू तीस मार्क्स थी, सौ परसेंट की वैल्यू पचास मार्क्स हो गया, यानी कि पचास मतलब इन टोटल, इन सबका टोटल पचास मार्क्स है। तो दस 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 दस, क्योंकि सबके बराबर है ना, लिखा है ना सेम, तो दस में से इतने आए, तो पचास परसेंट मतलब दस में से पचास परसेंट मार्क्स उसके होते जिसके फाइव मार्क्स होते, तो पांच में से कम कितने कितने सब्जेक्ट्स में आए हैं, एक में। क्वेश्चन नंबर टू अटेम्प्ट करो, ठीक है। चलिए, कल्पना की प्रोजेक्ट रिपोर्ट है जिसके अंदर चालीस पेज है, हर एक में एक, हर पेज में सेवेंटी फाइव लाइन है और हर एक लाइन में एट्टी कैरेक्टर्स लिखे हुए हैं। लाइंस को सेवेंटी फाइव से सेवेंटी कर दिया, नंबर ऑफ कैरेक्टर नाइंटी फाइव कर दिए। अब बताओ नंबर ऑफ पेजेस कितने होंगे, मतलब कितने परसेंट से चेंज आ गया। आपने बोला देखो फोर्टी पेजेस थे, सेवेंटी फाइव लाइंस थी, और 80 कैरेक्टर्स थे। बाद में कितने पेजेस थे नहीं पता। आपने 70 लाइंस कर दी और 95 कैरेक्टर्स कर दिए, ठीक है। यानी कि आप अगर ध्यान से देखें तो 0 0 और यहां पर आपका आ गया 15 और यहां पर आपका आ गया 19, ठीक है। और अगर मैं काटूं इसको 7, अगर आप इसको कर रहे हो 40 इंटू एक सौ बीस बटे नाइनटीन इंटू सेवन पी, और ये अप्रॉक्स ही पूछा है ना, अप्रॉक्सीमेट निकाल दो, ठीक है। तो आप इसको बोल रहे हो लगभग ये मेरा कितना आ गया, अगर मैं इसको कैलकुलेट कर देता हूं तो सात पंजे पैंतीस, पचास, सत्तर सत्तर उनचास, ठीक है, और उन्नीस, यहाँ पे अगर बीस होता तो दस, लगभग कितना होता मेरा, अगर मैं इसको कर देता हूँ दस, यानी अगर कैलकुलेट कर देंगे पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस करा तो सही है, एक सौ बीस चालीस सत्तर सात उन्नीस सात, सात पंजे पैंतीस और सत्तर सत्तर उनचास छः, और यहाँ पर कर रहे हो बीस और छः, लगभग छः अप्रॉक्स, अगर बीस है तो लगभग छः, यानी अगर मैं इसको भी छह ले लूं, यानी अप्रोक्सीमेटली ले लो थर्टी सिक्स ले लो, यानी पहले कितने थे पेज चालीस थे, बाद में कितने हो गए थर्टी सिक्स। मैं ऐसे भी कह सकता हूं कि दस थे तो नौ हो गए, यानी कि आप कितने परसेंट से रिड्यूस कर रहे हो, दस परसेंट से रिड्यूस कर रहे हो। अप्रोक्सीमेट क्वेश्चन, अप्रोक्सीमेट किया हमने, लगभग लगभग अप्रोक्सीमेशन है, क्योंकि अगर ये सिक्स से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, लगभग छत्तीस ही आएगा, तो दस परसेंट से रिड्यूस हो गया। संदीप ने इन्वेस्ट किया certain amount in Reliance Infra private limited, जो ऑफर करता है कंपाउंड इंटरेस्ट पांच परसेंट, और जो अमाउंट है उसका पचास परसेंट रिलायंस जियो में, दो जगह इन्वेस्ट हो रहा है, वो भी कंपाउंड इंटरेस्ट देता है लेकिन टेन परसेंट पे देता है, एक पांच परसेंट पे दे रहा है, एक दस परसेंट पे दे रहा है, ठीक है। मान लो इसमें अगर दो सौ रुपए जोड़ रहा हूं मैं, तो इसमें इसके पचास परसेंट यानी सौ रुपए दे रहा हूं मैं, ठीक है। अब the duration of the investment दोनों दो साल के लिए, ये भी दो साल के लिए, ये भी दो साल के लिए। Difference between the amount received, amount जो मिलेगा उसका डिफरेंस दे रखा है, यानी सिक्स नाइन सिक्स फाइव जो है ना वो अमाउंट, अमाउंट कितना है दो सौ। अब इसका मतलब क्या होता है एक बटे बीस, यानी अमाउंट कैसे निकलेगा इक्कीस बटे बीस, ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी, ये अमाउंट हो गया। और इसका देखो सौ, और ये कितना है एक बटे दस, यानी ग्यारह बटे दस, ग्यारह बटे दस, तो ये पूरा काट दिया।
ये 402, यानी कि ये मेरा आ गया 6965, 441 बाई टू माइनस 121, यहाँ पे कितना आ गया 220.5, यानी कि मेरा 99.5 की वैल्यू है 6965, 6965, यानी 100 को लगभग करेंगे 7 के आसपास, यानी कि आप इसको मल्टीप्लाई करोगे 7 से मल्टीप्लाई हो रहा है, 100 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 7 के पास 0 लगा लो बस, 7000। हम्म, हाँ, option number A, difference between. फिर से देखो हुआ क्या, मान लो एक अमाउंट था 200 लेट किया मैंने, आप कुछ और भी लेट कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है। एक अमाउंट था 100, इस पे अमाउंट मिलेगा 5% के हिसाब से इक्कीस बटे बीस, इक्कीस बटे बीस, ये अमाउंट हो गया, और इस पे ग्यारह बटे दस, ग्यारह बटे दस, तो इनका जो डिफरेंस था ना वो आपको गिवन था, जो था मेरा 6965, जैसे ही मैंने निकाला तो 99.5 यूनिट्स की वैल्यू ये आ रही है, तो 100 यूनिट की वैल्यू कितनी आएगी डिफरेंस बिटवीन, तो क्योंकि एक 200 था एक 100 था, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना है 100। भाई एक में 200 लगाए थे, एक में 100 लगाए थे, इसने पूछा क्या है difference between the sum invested, तो 100 का डिफरेंस है। हो गया। कितने मिनट्स लगे? क्वेश्चन नंबर 4, थोड़ा लेवल ऐसा देंगे, थोड़ा चेंज कर करके देंगे आपको ताकि आप हर चीज के लिए रेडी रहें। नए साल की पार्टी में टोटल गेस्ट जो है उनमें से 60% वुमेन है, मतलब आप ऐसे मान लो कि 60 वुमेन है तो 40 मैन है, मान लो 100 लोग थे, ठीक है। 80% गेस्ट मैरिड है, मैरिड कपल, यानी इन 100 में से 80 मैरिड है, 80 मैरिड है, मतलब कि मैरिड का मतलब क्या हो गया कि मैरिड में से 40 आदमी 40 औरतें, भाई ऐसे ही तो होगा, अपने आप से शादी थोड़ी करिए भाई, क्वेश्चंस में नहीं होता ये सब, ठीक है, ओके। वैसे लिख भी रखा है form a pair of husband wife, और बाकी अनमैरिड है, यानी कि 20 अनमैरिड है, 100 में से 20 अनमैरिड है, ओके। अब ये बोल रहा है सारे आदमी मैरिड है, भाई हमारे लेट भी 40 थे और मैरिड भी 40 थे, बिल्कुल ट्रू लिखा हुआ है, यानी ये ट्रू है। 30%, मोर देन 30% वुमेन अनमैरिड, तो जो औरतें हैं वो 20 हैं जो अनमैरिड है, यानी कि टोटल में से 20 बटे टोटल कितनी है 60, तो आपने बोल दिया 1/3, यानी कि 33.33% अनमैरिड है, ये भी ट्रू है, दोनों ट्रू है, ठीक है।
एक और करके दिखाओ, पांचवा क्वेश्चन। आपको पता चल गया होगा, मैंने लास्ट टाइम भी बोला था कि जितना अच्छा रिस्पॉन्स इन शॉर्ट वीडियो पे आता रहेगा, बढ़ता रहता है एग्जाम के पास, उतनी मैं फ्रीक्वेंसी बढ़ाता रहता हूँ। अभी जैसे एक एक दो दो दिन का गैप रहता है, फिर बच्चे और सीरियस हो जाते हैं तो मैं रोज देना शुरू करता हूँ, और सीरियस हो जाते हैं एक दिन में दो। एग्जाम टाइम पे हम कई बार, मैं ऐसा भी हुआ है, आप पास्ट में देखेंगे एक दिन में मैंने दस दस वीडियो भी दी है, शॉर्ट वीडियो, ठीक है, डिपेंड करता है सब कुछ रिस्पॉन्स पे। नेक्स्ट, एक प्री एग्जाम का मतलब प्री है, टेस्ट है, एजेंसी एक रिक्रूटिंग एजेंसी है, वो कंसिस्ट करा रही है, जिसके अंदर सौ क्वेश्चन है। माधुरी ने टेस्ट लिया और सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दिए। हर एक करेक्ट के लिए एक मार्क्स मिलता है और रॉन्ग के लिए ऐसा है कि वन फिफ्थ, सौ में से वन फिफ्थ का मतलब है बीस क्वेश्चंस पे एक के बजाय पॉइंट वन नेगेटिव मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग नेगेटिव। वन टेंथ का मतलब दस क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें वन फिफ्थ यानी एक, ये पॉइंट वन कैसे आ रहा है, एक का वन बटे टेन, दूसरा वाला कैसे आएगा, एक का एक बटे पांच, यानी कि आप कह रहे हो पॉइंट टू मार्क्स एक क्वेश्चन पे नेगेटिव मिल जाते हैं। तो अगर बीस पे नेगेटिव है तो आप बोलोगे यहाँ पे दो नंबर कट गए, कट गए, दस पे ऐसे तो यहाँ पे भी दो नंबर कट गए, बचे हुए सत्तर क्वेश्चन, रिमेनिंग क्वेश्चन जो है वो आधे नंबर काटता है, यानी कि यहाँ पे आधा नंबर कट रहा है, यानी कि यहाँ पे पैंतीस नंबर, ऐसे करके बता रहे हैं कि भैया ये कट सकते हैं। टोटल टोटल है कि सत्तर के सत्तर गलत हो गए तो आपके थर्टी फाइव नेगेटिव स्कोर आएगा, बीस क्वेश्चन गलत हुए तो माइनस दो आएगा, दस क्वेश्चन गलत हुए तो भी माइनस दो। खैर अब इसने बोला जो क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करे उसके जीरो मार्क्स हैं, लेकिन इसने तो सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करे। तो बताओ मैक्सिमम और मिनिमम मार्क्स जो है, मैक्सिमम मार्क्स है सौ, क्यों? क्योंकि उसने सारे ठीक कर दिए, तो मैक्सिमम मार्क्स एक्स है तो एक्स की वैल्यू सौ है, वाई मिनिमम मार्क्स है मतलब एक भी सही नहीं किया, तो उस केस में यहाँ पे माइनस थर्टी फाइव यानी कि माइनस थर्टी नाइन मार्क्स आ गए। भाई मैक्सिमम मार्क्स है सारे ठीक कर दिए, मिनिमम मार्क्स है सारे गलत हो गए, तो सारे गलत हो गए। तो अब ये बोल रहा है कि इसको निकालो, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था, x minus y upon seventeen point three seven five, x minus y करोगे hundred minus minus plus one thirty nine divided by seventeen point three seven five, इसको निकालना है। देखो ना तो डबल पे जा रहा ना चार पे जा रहा ना छह पे, आठ पे जाएगा, आठ। तो ये पांच क्वेश्चन थे आपके। सत्ताईस तारीख से सुपर हंड्रेड स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। इस नंबर पर व्हाट्सएप कर देना seven nine eight two One five five zero nine three अगर लेना है। एक बार फिर से रिकैप दिखा रहे हैं, रिकैप दिखा रहा हूं फटाफट से। पहला क्वेश्चन कि इनके टोटल मार्क्स इस प्रोपोर्शन में, मतलब जो स्कोर किया था वो था, तो स्कोर इनका टोटल था तीस आया था जो कि साठ परसेंट था, तो सौ परसेंट की वैल्यू पचास, और पचास को पांच इक्वल पार्ट में बांटोगे तो टेन टेन मार्क्स, तो दस में से चार ऐसे ऐसे मार्क्स आए, तो फिफ्टी परसेंट से ज्यादा केवल एक में थे। वेरी इजी। दूसरा क्वेश्चन भी डुएबल था, आपने बोला चालीस page, seventy five lines, eighty characters, N page, seventy और इतने कैरेक्टर, तो पेजेस में थोड़ा डिफरेंस आ गया था, पहले चालीस पेज थे, कैरेक्टर्स बढ़ाने की वजह से और लाइन कम करने की वजह से अब कंटेंट सेम है, कंटेंट सेम है, आप ऐसे भी कह सकते हो वर्क बराबर वर्क, भाई वर्क बराबर वर्क, वही है एक तरीके से कि कंटेंट सेम है। तो चालीस से कोई चीज थर्टी सिक्स हो गई, दस से नौ हो गई, दस परसेंट रिड्यूस हो गई। ये वाला भी अच्छा क्वेश्चन था, मैंने लेट कर लिया था कि मान लो इसमें पांच परसेंट है, दो सौ यूनिट लगाए, इसमें सौ है, दस परसेंट अमाउंट का डिफरेंस लेना था, वो दे रखा था आपको, और इसकी वैल्यू का डिफरेंस निकालना था, सौ निकालना था, नाइनटी नाइन पॉइंट फाइव यूनिट की वैल्यू आ गई थी, सौ की वैल्यू निकाल दी, ठीक। ये भी आसान क्वेश्चन था, हमने बोला एक पार्टी में गेस्ट आ रहे हैं, सिक्सटी परसेंट वुमेन है, फोर्टी परसेंट मैन है, तो सौ लोग मान लिए थे मैंने, ठीक है कोई बात नहीं, इस सौ में से अस्सी मैरिड थे, अस्सी जब मैरिड होंगे तो चालीस आदमी होंगे, चालीस औरतें होंगी, दिमाग ज्यादा मत चलाना, लिखा हुआ है चालीस औरतें, चालीस औरतें, तो आदमी हमने माने भी चालीस थे और मैरिड भी चालीस थे, सारे मैरिड थे, ट्रू। थर्टी परसेंट से ज्यादा फीमेल अनमैरिड थी, अनमैरिड थी कितनी वैसे बीस, और टोटल थी कितनी सिक्सटी, तो वन थर्ड यानी कि थर्टी थ्री पॉइंट थ्री अनमैरिड थी, ये भी ट्रू था। ये बहुत आसान था, इसने बोला एक एग्जाम है जिसके अंदर अगर सही कर रहे हो तो वन मार्क, गलत कर रहे हो तो तीन तरीके से है कि वन फिफ्थ यानी कि बीस क्वेश्चंस में पर क्वेश्चन इतना कट जाएगा, दस क्वेश्चन में पर क्वेश्चन इतना, सत्तर क्वेश्चन में पर क्वेश्चन आधे जितना भी मिलता था आधा, एक था, तो मैक्सिमम मार्क्स से सारे ठीक हो गए, मिनिमम मार्क्स से सारे गलत हो गए, तो मैक्सिमम मार्क्स है ये, मिनिमम मार्क्स है माइनस थर्टी नाइन, सॉल्व करना था। आई होप आपको मजा आया होगा, और कमेंट सेक्शन में बताना, परफॉर्म करना, ठीक है। चलिए, thank you so much, session dismiss, bye bye.